अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to our YouTube channel Beginners Italian Course के लेसन नंबर 23 में आप सबको वेलकम। और आज के इस लेसन में हम देखेंगे कि जो इनफॉर्मल कन्वर्सेशन है वो आप कैसे करेंगे। तो प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था तू और लई का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे, यानी कि इनफॉर्मल और फॉर्मल जो है तरीके से जो है आप कैसे कन्वर्सेशन करेंगे। तो आज के इस लेसन में हम देखेंगे इनफॉर्मल तरीके से कन्वर्सेशन करना कैसे आप करेंगे जब आप नॉर्मली किसी ऐसे बंदे से कन्वर्सेशन कर रहे हैं जिसको आप जानते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम देखेंगे लई का इस्तेमाल आप कैसे करेंगे जो कि फॉर्मल कन्वर्सेशन में आता है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम जो है इनफॉर्मल कन्वर्सेशन करेंगे, यानी कि ऐसे लोगों के साथ कन्वर्सेशन आप कैसे स्टार्ट करेंगे जिनको आप ऑलरेडी जानते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप उनको चाओ कह सकते हैं, ठीक है, जिनको आप जान जानते हैं, चाओ से आप कन्वर्सेशन स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि हेलो। तो उसके बाद आप पूछ सकते हैं उनका नाम इस वे में, come stai, यानी कि तुम्हारा नाम क्या है, ठीक है। तुम्हारा, यहाँ आप नहीं आ, इसका मतलब आप come stai का मतलब आप तर्जमा जब आप इसको करेंगे तो आप ये नहीं लिखेंगे आपका नाम क्या है, ठीक है, क्योंकि आपके लिए जो है वो फॉर्मल वे है, वो और दूसरा वे है, वो वो हम नेक्स्ट वीडियो में वो कन्वर्सेशन हम देखेंगे कि वो आपने जब फॉर्मल वे में बात करनी है तब आपने कैसे रिस्पेक्ट देनी है और कैसे जो है सेंटेंसेस बनेंगे, ठीक है। यहाँ पे बात होगी हो रही है इनफॉर्मल वे की, जो इनफॉर्मल वे में आपने जो है कैसे कन्वर्सेशन करनी है, ठीक है। तो तब आप यहाँ पे देखिए come stai यानी कि तुम्हारा नाम क्या है, तो नेक्स्ट बंदा आपको जवाब दे सकता है sto bene grazie, यानी कि मैं ठीक हूँ शुक्रिया। फिर आप उसका नाम अगर आप पूछना चाहें तो आप कह सकते हैं come ti chiami, तुम्हारा नाम क्या है, ठीक है। Come ti chiami, तुम्हारा नाम क्या है। तो नेक्स्ट पर्सन आपको जवाब दे सकता है या दे सकती है mi chiamo Marta, यानी कि मेरा नाम मार्ता है। मार्ता लड़की का नाम है, तो वो कहती है कि मेरा नाम मार्ता है। या तो आप इस तरह जवाब दे सकते हैं mi chiamo Marta, mi chiamo के बाद अपना नाम आप ऐड कर सकते हैं, और या आप इस तरह भी आंसर दे सकते हैं sono Marta, ठीक है, sono के बाद अपना नाम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। ये दो तरीक़ों में से किसी भी तरीके को आप चूज़ कर सकते हैं आंसर देने के लिए, अपना नाम बताने के लिए, ठीक है। तो इस सिचुएशन में वो कह रही है कि mi chiamo Marta, मेरा नाम मार्ता है, ठीक है। Di dove sei, तुम कहाँ से हो। Di dove sei, तुम कहाँ से हो। Sono italiana di Milano, वो कहती है मैं italian हूँ मिलान से, ठीक है। Sono italiana di Milano, मैं italian हूँ, इतालवी हूँ मिलान से। Dove abiti, कहाँ रहती हो, ठीक है। Dove abiti, तुम कहाँ रहती हो। Abito a Londra, मैं लंदन में रहती हूँ। लोंद्रा जो है लंदन को कहते हैं, italian लैंग्वेज में लोंद्रा कहते हैं लंदन को, ठीक है। Abito a Londra, मैं लंदन में रहती हूँ। Qual è il tuo numero di telefono, ये क्वेश्चन आपके लिए थोड़ा इंटरेस्टिंग हो सकता है कि अगर आपने किसी से नंबर पूछना है तो आप कह सकते हैं qual è il tuo numero di telefono।
हाँ, अब ये यहाँ पे आपने चीज़ एक जो है मेमोराइज़ करनी है कि ये जो सेंटेंस है ये अब उससे नंबर पूछने का तरीका है जिसको आप ऑलरेडी जानते हैं, ठीक है। जिसको आप ऑलरेडी नहीं जानते उससे आपने नंबर कैसे पूछना है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, वो कन्वर्सेशन फॉर्मल कन्वर्सेशन में आएगी। अभी जो हम कन्वर्सेशन करेंगे इनफॉर्मल कन्वर्सेशन है, ठीक है। तो ये ना ये ना हो कि आप किसी अनजान बंदे को देखें और आप कहें जी पूछें जी qual è il tuo numero di telefono, it's make no sense, ये थोड़ा ऑकवर्ड लगेगा क्योंकि यहाँ पे आप तू का इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अदब से आप बात नहीं करें क्योंकि जब आप ऐसे बंदे से बात करेंगे जिसको आप जानते ही नहीं हैं तो तब ये ज़रूरी है कि आप उसको रिस्पेक्ट दें, अदरवाइज़ maybe next person mind भी कर सकता है, ठीक है। तो ये जो नंबर मांगने का तरीका है ये आप ऐसे बंदे से नंबर मांगे मांगेंगे इस सेंटेंस की हेल्प से जिसको आप ऑलरेडी जानते हैं, ठीक है। Qual è il tuo numero di telefono, तुम्हारा फ़ोन नंबर क्या है? तो वो आगे से जवाब देती है il mio numero है, यहाँ पे कुछ कहने के रैंडमली मैंने नंबर ऐड किया five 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 eight seven zero nine eight seven, ठीक है। तो वो अपना नंबर उसने बता दिया, il mio, il mio numero है और साथ में अपना नंबर, ठीक है, cinque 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 otto sette zero nove otto sette। Quanti anni hai? तुम्हारी उम्र कितनी है, ठीक है, तुम्हारी उम्र कितनी है। Ho quarantadue anni, मेरी उम्र बतालीस साल है, एग्जाम्पल के तौर पे मैंने लिख दिया। तो जब वो आ, सारी कन्वर्सेशन ख़त्म होगी, ठीक है, इनफॉर्मल कन्वर्सेशन, तो आप लास्ट में हैंड शेक करते हुए ये कह सकते हैं piacere। Piacere का मतलब है मुझे तुमसे मिलके अच्छा लगा, ठीक है, piacere मुझे तुमसे मिलके अच्छा लगा। तो ये जो कन्वर्सेशन थी, ये जो अभी आप देख रहे हैं, जो अभी हमने पढ़ी, ये इनफॉर्मल कन्वर्सेशन है, यानी कि ये कन्वर्सेशन उन लोगों के साथ करने का तरीका है जिनको आप ऑलरेडी जानते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे उन लोगों के साथ कन्वर्सेशन आप कैसे स्टार्ट करेंगे या उन लोगों के साथ आप कन्वर्सेशन कैसे करेंगे जिनको आप नहीं जानते, ठीक है, पहले से नहीं जानते। तो जुमले हम यही लेंगे, ठीक है, तो लेकिन उनका जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा चेंज हो जाएगा, सही है, वो थोड़ा अदब में आ जाएगा, लेकिन क्वेश्चंस जो हैं हम यही लेंगे, सही है। तो आपसे मुलाकात होती है मेरी नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, अपना रखिए बहुत सारा ख्याल और मुझे रखिए दुआओं में याद। अल्लाह हाफिज़।